जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence Gyan यूट्यूब चैनल। एक बहुत ही अमेजिंग न्यूज़ निकल के आ रही है, वो ये है कि देश के जो आम नागरिक हैं, जो युवा हैं, वो अब देश के लिए हथियार बना सकते हैं। जैसे कि टैंक्स हैं, तोप हैं, आर्टिलरी गन है, लड़ाकू जहाज हैं, revolver, pistol, assault rifle, sniper rifle और मशीन गन, ये सारे के सारे जो हथियार हैं वह आप देश के लिए बनाएंगे। आप अपने लिए जो है इनकी इंडस्ट्री भी खोल सकते हैं हथियार बनाने की। कैसे है, क्या है न्यूज़, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरे अंत तक जरूर। तो हुआ यह है कि DRDO यानी defence research and development organisation और all India council for technological education AICTE ने मिलकर एक नया कोर्स बनाया, यानी M.tech in defence technology. इसका मकसद ये है कि भारत में जो है defence sector में खासकर गवर्नमेंट जो है मतलब आत्मनिर्भर बनाना चाह रही है defence sector को। तो इसके अंतर्गत जो भी भारतीय सेनाओं के लिए हथियार की जरूरत है उनको भारत में ही बनाया जाए और दुनिया भर के देशों को यहाँ से एक्सपोर्ट भी किया जाए। इसके लिए जो है प्राइवेट इंडस्ट्री को भी साथ लिया गया। M.tech in defence technology, इस कोर्स का मकसद ये है कि भारत की जो defence sector की जो रिक्वायरमेंट होगी, जो स्किलफुल टैलेंटेड लोग चाहिए, जिनके पास थ्योरेटिकल और एक्सपेरिमेंटल नॉलेज हो, उस जो पूल होता है टैलेंटेड लोगों का, उसको जो है पूर्ति की जा सकेगी M.tech in defence technology course के जरिए। क्योंकि अगले पाँच से दस सालों में इस सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी और इसको देखते हुए जो इंडस्ट्री है, प्राइवेट है, गवर्नमेंट है, उनको ऐसे युवाओं की ज़रूरत होगी जो काफ़ी ज़्यादा स्किलफुल हों, जिनके पास थ्योरेटिकल नॉलेज हो, एक्सपेरिमेंटल नॉलेज हो, जिनके पास जो है काफ़ी टैलेंट हो, तो वो इस कोर्स को करेंगे और डायरेक्टली जो है इस इंडस्ट्री में जाए। और M.tech in defence technology की मदद से आप भी जो हथियार बनाना सीख सकते हैं और आप खुद अपनी प्राइवेट इंडस्ट्री भी डाल सकते हैं pistol, revolver, rifle, sniper rifle बनाने की। तो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस हथियारों से रिलेटेड, भारतीय सेनाओं से जुड़े हथियारों से रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। आप हमें Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो जिन लोगों को भी हथियारों के सेक्टर में जाना है, जिन लोगों को भी Defence Technology में इंटरेस्ट है, जो लोग भी जानना चाहते हैं कि हथियार बनाना चाहते हैं, हथियार कैसे बनते हैं, इन सब चीज़ों को सीखना चाहते हैं, तो वो M.Tech in defence technology course को कर सकते हैं। इसके लिए जो DRDO की लैब्स हैं, जो गवर्नमेंट की सरकारी कारखाने हथियार बनाने की, आप बाकायदा जो है उनमें जाके ट्रेनिंग करेंगे, एक्सपेरिमेंट भी करेंगे और थ्योरेटिकल नॉलेज करेंगे। इसके लिए आप एडमिशन ले सकते हैं जो आईआईटी हैं, एनआईटी हैं, जो गवर्नमेंट अप्रूव करेगी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को M.tech in defence technology. तो आप वहाँ पे एडमिशन लेके जो आप हथियार बनाना सीख सकते हैं, किस तरीके से Defence Technology काम। M.tech in defence technology में सिक्स स्पेशलाइजेशन होंगी। इनमें एक कॉम्बैट टेक्नोलॉजी होगी, यानी जैसे कि revolver, pistol, स्नाइपर राइफल, असॉल्ट राइफल और ये सारी मशीन गन्स हैं, आर्टिलरी गन्स हैं जो कॉम्बैट में काम में आती हैं, सबको डेवलप करना। दूसरी जो होगी वो एरो टेक्नोलॉजी होगी। तीसरी जो नेवल टेक्नोलॉजी होगी। फोर्थ जो communication and sensor technology specialisation होगी। फिफ्थ जो डायरेक्टेड एनर्जी टेक्नोलॉजी यानी जो लेजर लाइट से रिलेटेड होते हैं वेपन सिस्टम, वो होगी फिफ्थ स्पेशलाइजेशन। सिक्स जो होगी वो हाई एनर्जी मटेरियल टेक्नोलॉजी में स्पेशलाइजेशन होगी। तो ये छह स्पेशलाइजेशन होंगे। देखिए अमेरिका, इजराइल, जर्मनी ऐसे देशों में जो है ऑलरेडी ऐसे कोर्सेज पहले से ही हैं जहां पे टेंथ के बाद, ट्वेल्थ के बाद बीटेक, M.tech कर सकते हैं ऐसे कोर्सेज में, खासकर जो Defence Technology में। तो अब एक ऐसा कोर्स भारत में भी लॉन्च हो गया है। तो इसके बाद जो है भारत में भी जो डिफेंस सेक्टर है काफ़ी ज़्यादा बूम करेगा आने वाले भविष्य में। देखा होगा आपने जब बीटेक जो है लॉन्च की गई थी आईटी सेक्टर में, तो किस तरीके से भारत में आज जो है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री खड़ी हो गई। तो देखते ही देखते भारत में भी जो है डिफेंस सेक्टर में जो है बहुत सारे लोग आएंगे। आप जैसे युवा, मेरे जैसे युवा जो डिफेंस सेक्टर में हथियार बनाने के लिए जाने जाते हैं या नई नई खोज करने के लिए आगे आएंगे, तो उससे भारत का जो डिफेंस सेक्टर है पूरी तरीके से बदल जाएगा, ये मैं सोचता हूँ और ऐसा ही गवर्नमेंट भी सोच रही है। आप क्या सोचते हैं इसके ऊपर कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।